मेरे पिता, जब मैं चार साल का था तो मेरा विश्वास था कि मेरे पिता सबसे अच्छे हैं। जब मैं छः साल का था तो मुझे लगता था कि मेरे पिता सब कुछ जानते हैं। जब मैं दस साल का था तो मैं सोचने लगा, मेरे पिता वैसे तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा गुस्से वाले हैं। जब मैं बारह साल का हुआ तो मेरा विचार मेरे पिताजी तभी अच्छे थे जब मैं छोटा था। जब मैं चौदह साल का था तो लगता था कि मेरे पिताजी बहुत संवेदनशील हो गए हैं। जब मैं सोलह साल का था तो मेरे पिताजी नए युग की आवश्यकताओं से परिचित नहीं हैं। जब मैं अठारह वर्ष का हुआ तो मेरे पिताजी अशांत होते जा रहे हैं। जब मैं बीस साल का हुआ, मेरे पिताजी के साथ समय बिताना बहुत ही मुश्किल काम है। पता नहीं माँ बेचारी कैसे इतने सालों से उनके साथ रह रही है। जब मैं पच्चीस साल का हुआ, मेरे पिताजी को मेरी हर बात से आपत्ति है। वह मेरी हर बात का विरोध करते हैं। जब मैं तीस साल का था, मेरे पिताजी के साथ आपसी सहमति बड़ा मुश्किल काम है। शायद मेरे दादाजी को भी यही शिकायत रहती होगी जो मुझे है। जब मैं चालीस साल का हुआ, पिताजी ने मेरा पालन पोषण बहुत ही अच्छे सिद्धांतों और संस्कारों के साथ किया है। मुझे भी अपने बच्चों का पालन पोषण ऐसे ही करना होगा। जब मैं पैंतालीस वर्ष का हुआ, मुझे आश्चर्य होने लगा कि मेरे पिताजी ने हम सबको कैसे इतने अच्छे से पाला पोसा। जब मैं पचास का था, बच्चों को पालना बहुत मुश्किल काम है। पता नहीं पिताजी को हमारी पढ़ाई लिखाई और पालन पोषण में कितने दर्द से गुजरना पड़ा होगा। जब मैं साठ का हुआ, मुझे फिर से वही एहसास हुआ कि मेरे पिताजी सबसे अच्छे हैं। विचार कीजिए, इस चक्कर को पूरा करने में छप्पन साल लग गए और आखिरकार यह पहले कदम पर वापस आ गया कि मेरे पिता सबसे अच्छे हैं। हम अपने माता पिता के साथ अच्छा व्यवहार करें, उनका अनादर ना करें, उनकी अच्छे से सेवा करें और उन्हें खूब प्यार दें, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो जो आपको कैसा लगा। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। क्या राय है आपकी इस वीडियो के बारे में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।